आज सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। सूर्य ग्रहण के पहले एक छोटा सा प्रयोग ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जीवन के सभी कष्टों से, परेशानियों से बचा जा सके। वैसे तो सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, सूतक काल भी लागू नहीं होगा, लेकिन ग्रहण के वक्त आपको तमाम नियमों का पालन करना चाहिए, क्योंकि ग्रहण तो लग ही रहा है। सबसे पहली बात तो ग्रहण एक बयालीस से शुरू होगा दोपहर में और शाम छः इकतालीस तक रहेगा। लगभग पाँच घंटे का ग्रहण है। ग्रहण के वक्त अगर आप स्वस्थ हैं तो खाना पीना मत खाइएगा। जहाँ तक संभव हो आप टॉयलेट यूज़ मत करें, पहले से करके अगर बहुत ज़ोर से लगाए तो अलग बात है। जो प्रेग्नेंट महिलाएँ हैं वो बहुत सावधानी के साथ इस समय को गुजारना है। एक पानी वाला नारियल अपने पास हमेशा ही रखिएगा और साथ ही साथ इस दिन एक सिक्के का प्रयोग ज़रूर कीजिएगा। क्या करेंगे, आप एक सिक्का ले लें, इसको हरे रंग के कपड़े पर रखकर तुलसी के पत्ते से कवर कर लें। अब इसमें एक लाल मौली धागा या कोई भी धागा आप बांध दें और पोटली बनाकर और इसको अपने पानी की टंकी में डाल दें। धागा बाहर की ओर रखिएगा ताकि ग्रहण के बाद इसको आप निकाल सकें। अब ये पानी आपका शुद्ध है, इस पानी को नहाने में, इस पानी का व्यवहार करने में आपको दोष नहीं लगेगा। अपने घर के तमाम खाने पीने की वस्तु में तुलसी के पत्ते जरूर डाल के रख दीजिएगा, क्योंकि ग्रहण के समय नकारात्मक ऊर्जा निकलती है जो आपके खाने पीने की चीज़ों को दूषित कर सकता है। जहाँ तक संभव हो इस समय एक छोटा सा प्रयोग जरूर करें। आप आपके घर में अगर कोई बीमार है तो एक सिक्का और थोड़ा सा तुलसी का पत्ता उनके सिरहाने रख दें। ग्रहण समाप्त होने के बाद ये सिक्का पास के मंदिर में दे दें और जो तुलसी का पत्ता है उसको मिट्टी में दबा दें। उनके स्वास्थ्य में कोई भी निगेटिव प्रभाव नहीं पड़ेगा, वो स्वस्थ हो जाएंगे। और इसके साथ ही जो आपने पानी की टंकी में रखा हुआ है उसको, उस सिक्के को पास के मंदिर के दान पेटी में डाल दें या बच्चे लोग मिठाई खा सकते हैं, चॉकलेट खा सकते हैं उस पैसे से। और दूसरी बात, ये जो तुलसी का पत्ता है इसको मिट्टी में दबा दें स्नान वगैरह करने के बाद। और सूर्य ग्रहण के बाद पूरे कपड़े भिगोना है, धोना है और आपको भी स्नान करना है। तमाम लोग स्नान करेंगे, खासकर जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, जब तक वो नहा नहीं लेती उनके पर से ग्रहण का प्रभाव नहीं उतरेगा, इसलिए उनको ज़्यादातर खासकर ये नियम का पालन करना चाहिए। लेकिन एक, एक सिक्का का एक और प्रयोग होता है। अगर आप प्रेमी प्रेमिका या फिर पति पत्नी में नहीं बनती तब दो सिक्का ले लें, एक पर अपना नाम लिखें और दूसरे पर पति का या प्रेमी का, और इसको अच्छे से काला धागा से लपेट कर कहीं मिट्टी में दबा दें। धन्यवाद।